नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अमित और आज की इस video के अंदर हम लोग सीखने वाले हैं पाइथन के अंदर कमेंट्स क्या होते हैं और इस कमेंट्स का किस तरीके से हम लोग यूज़ कर सकते हैं। तो बने रहिएगा इस video में लास्ट तक। तो चलिए इस video को हम लोग स्टार्ट करते हैं। सो स्टूडेंट्स, पाइथन के अंदर कमेंट्स क्या होते हैं और इसका क्या यूज़ होता है, चलो उसको समझिए। जैसे कि देखिए यहाँ पे मैंने नोट्स के अंदर आपके लिए बना के रखा है और लिख के रखा है क्या है कमेंट आपका यहाँ पे। तो कमेंट एक तरीके का माध्यम है जिसकी मदद से आप अपने कोड के मीनिंग को समझा सकते हैं। अब कैसे समझा सकते हैं कोड के मीनिंग को, जरा उसको समझिए। यहाँ पे देखिए, जैसे कि मैंने यहाँ पे एक वेरिएबल बनाया है, देखें यहाँ पे a is equals to six, मतलब मैंने a वेरिएबल बनाया और इसके अंदर सिक्स को असाइन किया, ठीक है। और मैं इसके सामने मैंने यहाँ पे लिख दिया here we are declaring a variable, मतलब मैंने इस वेरिएबल जहाँ पे मैंने बनाया इसके आगे मैंने एक कमेंट पास कर दिया, किसके लिए, समझने के लिए कि मैंने यहाँ पे एक वेरिएबल बनाया है, ठीक है। एक और समझिए यहाँ पे, यहाँ पे देखिए मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे मैं five plus six plus seven का ऐड करके प्रिंट कर रहा हूँ, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे प्रोग्रामर को समझाने के लिए यहाँ पे एक कमेंट पास किया है, here we are printing the addition of three numbers in Python programming, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया आपको कि कमेंट क्यों लिखा जाता है और किस लिए लिखा जाता है, ठीक है। अभी देखिए जैसे कि यहाँ पे जो भी ये कमेंट वगैरह लिखे हुए हैं, अगर मैं डायरेक्ट अपने कोड में लिख दूंगा तो ये एक तरीके से इनवैलिड सिंटेक्स आपको बताया जाएगा, बोला जाएगा जो आपने लिखा है ये गलत है, ठीक है। तो यहाँ पे कमेंट यूज़ करने के लिए आपको कुछ सिंटेक्स को फॉलो करना होता है, ठीक है। जैसे कि मैं आपको यहाँ पे बता दूँ, जो कमेंट होते हैं हमारे टू टाइप्स के होते हैं, there are two types of comment. पहला होता है single line comment और दूसरा होता है multiline comment, ठीक है। तो यहाँ देखिए, अगर आपको कोई भी single line comment लिखना है तो कमेंट लिखने से पहले आपको हैशटैग इस तरीके से लगाना होगा, देन उसके बाद आप single line comment इस तरीके से एक लाइन में लिख सकते हैं, ठीक है। लेकिन आपको मल्टीपल लाइन में कमेंट लिखना है, दो से तीन लाइन में, तो उसके लिए आपको सिंपल थ्री सिंगल कोट या फिर डुअल कोट को आपको पहले ओपन करना होगा, देन उसके बाद जहाँ पे आपका कमेंट ख़त्म हो रहा है वहाँ पे इस तरीके से उसे क्लोज़ करना होगा। अगर आपने सिंगल कोट से स्टार्ट किया है तो सिंगल कोट से ही क्लोज़ करेंगे, और अगर आपने डुअल कोट से स्टार्ट किया है तो डुअल कोट से ही यहाँ पे बंद करेंगे, ठीक है। फिलहाल तो ये आपने नोट्स में देख लिया, चलिए अब मैं आपको इसको प्रैक्टिकल करके दिखाता हूँ। तो देखिए यहाँ पे आपको जैसे कि याद होगा लास्ट क्लास के अंदर हमने इंट फंक्शन को सीखा था और साथ ही साथ हमने यहाँ पे इनपुट फंक्शन को भी सीखा था कि किस तरीके से हम यूज़र से इनपुट ले सकते हैं, ठीक है।
जैसे कि अब यही बात आपको किसी प्रोग्रामर को समझानी है, ठीक है। अब पहली बात तो ये आती है आप प्रोग्रामर को क्यों समझाना चाहते हो, जरा उसको समझिएगा। जैसे कि आपने ये कोड आपने लिखा, ठीक है, अब आपका फ्रेंड जो है वो आपसे आपका कोड मांग रहा है, ठीक है। तो आपने क्या किया, अपना ये कोड वाली फाइल अपने फ्रेंड को दे दी, ठीक है। तो अब वो आपका जो फ्रेंड है पहले तो इस कोड को पढ़ेगा, देखेगा, ठीक है। अभी तो देखो यहाँ पे तीन लाइन का कोड है तो इजीली समझ जाएगा वो, ठीक है। लेकिन जब हम आगे चलेंगे, आगे पढ़ेंगे पाइथन के अंदर, तो वहाँ पे जो कोड का नंबर ऑफ़ लाइंस है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगी, ठीक है। फिर उसमें आपको ये नहीं पता चल पाएगा कि आपने क्या काम किस लाइन में किया है, ठीक है। तो आप अभी फ़िलहाल इतना समझिए कि ये तीन लाइन का कोड ही अभी आपके लिए काफ़ी है, ठीक है। और इसी तीन लाइन के कोड को आप अपने दोस्त को समझाना चाहते हो कि आपने हर एक लाइन में क्या-क्या चीज़ें की हैं। जैसे कि यहाँ पे पहले वाले इनपुट में अगर मैं आपको यहाँ पे बताऊँ, फर्स्ट लाइन के अंदर हमने क्या किया है, यूज़र से इनपुट लिया है, ठीक है। मैं यहाँ पे कमेंट पास कर सकता हूँ कि यहाँ पे मैंने फर्स्ट नंबर का जो इनपुट है वो यूज़र से लिया है। जैसे कि देखिए मैंने यहाँ लिख दिया getting the first number from the user, ठीक है, जैसे मैंने यहाँ पे लिख दिया, ठीक है। अभी देखिए मैंने बिना हैशटैग डाले यहाँ पे इस लाइन को इसके आगे लिख दिया है, तो यहाँ पे देख रहे हैं पूरा एरर आ गया है यहाँ पे, और देखिए ये रेड कलर का यहाँ पे पूरा हो गया है, ठीक है। लेकिन अगर मैं इसके आगे यहाँ पे हैशटैग का सिंबल लगा दूँ तो देखिए ये पूरा यहाँ से लेके यहाँ तक आपका ये ग्रे हो जाएगा, ठीक है, हो गया। तो इसका मतलब ये है कि जब आप इसे रन करोगे तो वो इस कोड को रीड नहीं करेगा, वो इस कोड को एज अ कमेंट मानेगा और फिर इसको रीड नहीं करेगा, और जो इसके नीचे का कोड होगा वो उसको रीड करेगा, ठीक है। तो जो ये हमने कमेंट लगाया है ये बस आपके फ्रेंड को समझाने के लिए या फिर किसी भी प्रोग्रामर को समझाने के लिए या फिर आपको खुद को समझाने के लिए। जैसे कि आपने आज कोड लिख दिया और आप एक साल के बाद अपने कोड को देख रहे हो, फिर आप देखोगे कि मैंने कौन सी लाइन में क्या काम किया था, तो वो चीज़ समझाने के लिए आप यहाँ पे इस तरीके से कमेंट को पास करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे जो मैंने अभी हैशटैग यूज़ किया है ये single line comment है, ठीक है। क्या है ये? Single line comment, ठीक है। अब ये single line comment कैसे है, आप तो कह रहे होंगे देखिए ये फर्स्ट लाइन में यहाँ पे आया और ये सेकंड लाइन में भी आ गया और ये सेकंड लाइन में भी काम कर रहा है, तो लेकिन ये ऐसा नहीं है। यहाँ पे मैंने कोई भी एंटर प्रेस करके सेकंड लाइन में इसको ब्रेक नहीं किया। अगर मैं यहाँ पे जैसे कि फर्स्ट के आगे यहाँ पे एंटर कर दूँ, ठीक है, तो देखिए अब ये जाके अब जाके ये पूरा सेकंड लाइन में आया, ठीक है। तो जब ये सेकंड लाइन में आया तो देखिए फिर से यहाँ पे एरर पास आ गया ना, यहाँ पे देखो एरर आ गया, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आपको मल्टीपल लाइन यूज़ करनी है तो यहाँ पे मेरे को सिंगल कोट या फिर डुअल कोट का यूज़ करना होगा अपने लाइन को कमेंट करने के लिए, ठीक है। तो मैं इसे फ़िलहाल कंट्रोल जेड कर देता हूँ, ठीक है, और मैं जैसे यहाँ पे एक कमेंट पास करता हूँ, ठीक है, क्योंकि देखो हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, सिक्स्थ लाइन के अंदर हम यहाँ पे पहले तो टाइप कास्टिंग कर रहे हैं, मतलब अपने स्ट्रिंग को इंटीजर में कन्वर्ट कर रहे हैं, देन उसके बाद जो भी हमें यूज़र से इनपुट मिला है उसको प्लस कर रहे हैं, ठीक है। तो इसी चीज़ को लिखना है, तो सिंपल मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, इसको इस तरीके से लिख देता हूँ। तो देखो मैंने लिख दिया कन्वर्ट यूज़र इनपुट string into integer then adding the both input of the user, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने एंटर करके इसे लिखा है, ठीक है। तो यहाँ पे जो ये मैंने लिखा है ये अभी आ, अगर मैं इस रन को अभी चला दूँ तो ये ना आपका एरर प्रोड्यूस कर देगा, ठीक है। तो मेरे को क्या करना पड़ेगा, इसे कमेंट करना पड़ेगा। देखो अभी मैं अगर यहाँ पे हैशटैग लगाऊँ single line, तो बस ये एक ही लाइन आपकी कमेंट होगी। अगर आपको दूसरी लाइन भी कमेंट करनी है तो आपको इसके आगे भी ऐसे हैशटैग लगाना पड़ेगा, तब जा कर के ये दोनों लाइन कमेंट होगी, ठीक है। लेकिन यहाँ पे आप दो दो बार इस तरीके से हैशटैग लगा दोगे तो आपको ऐसा लगेगा कि ये लाइन यहाँ से शुरू हुई और यहाँ ख़त्म हो गई, और ये लाइन यहाँ से शुरू हुई यहाँ ख़त्म हो गई। लेकिन ये बात तो आपको पता है कि आपकी जो ये लाइन स्टार्ट हुई है यहाँ से वो यहाँ पे ख़त्म है, ठीक है। तो इसके लिए हम यहाँ पे ये क्या बोलते हैं हैशटैग नहीं लगाएंगे, single line comment नहीं लगाएंगे, यहाँ पे हम लगाएंगे multiline comment. कैसे लगेगा, सिंपल यहाँ पे तीन बार आपको ऐसे सिंगल कोट ओपन कर देना है, ठीक है। और जहाँ पे आपकी लाइन ख़त्म है, जहाँ पे आपका कोट मतलब कमेंट ख़त्म है, वहाँ पे आप कर्सर रखिए और वहाँ पे भी तीन इस तरीके से सिंगल कोट लगा दीजिए, ठीक है। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक आपका जो होगा ये कमेंट हो जाएगा, और इसको कहते हैं multiline comment और इसको कहते हैं single line comment, ठीक है। ये मैंने थोड़ा जूम कर रखा है, इस वजह से आपको ऐसा दिख रहा है, ठीक है। अगर मैं थोड़ा सा इसे छोटा करूँ तो देखिए यहाँ पे ये आपको single line में दिखेगा और यहाँ पे ये आपको दो लाइन में दिखेगा। दो लाइन में क्यों दिख रहा है, क्योंकि मैंने यहाँ पे इसे एंटर करके दो लाइन में किया हुआ है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ छोटा सा टॉपिक था, आपको समझ में आ गया होगा। आगे चल के बहुत ही काम आने वाला टॉपिक है ये कमेंट वाला। सो आज के इस video के अंदर सिर्फ इतना ही है। बाकी अगर आपको ये video पसंद आया हो तो आप इस video को लाइक करिएगा, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ओके, सो मिलते हैं नेक्स्ट video में। So thanks for watching our video, have a nice day.